Hello students, welcome to shoeb sir classes. और बेटा आज हम लेकर आ गए हैं आपके लिए इस सेशन की फर्स्ट लाइव क्लास, और यहाँ पर हम स्टार्ट कर रहे हैं अपनी तैयारी B.COM entrance एग्जाम्स के लिए। चाहे आप CUET के थ्रू अपेयर हो रहे हैं या फिर हम बात कर रहे हैं amu entrance की, दोनों में ही आपके लिए ये बहुत ही बेनिफिशियल रहेगी जो क्लास हम यहाँ पर किया करेंगे। तो जो चीज़ें क्लास में डिस्कस की जा रही हैं उनसे रिलेटेड जो एमसीक्यूज़ हैं वो हम लेकर आया करेंगे आपके लिए इस क्लास में। तो सभी लोग ज्वाइन कर लीजिए बेटा, जिन लोगों ने ज्वाइन कर लिया हो वो एक बार कमेंट सेक्शन में इन्फॉर्म कर दीजिए ताकि मुझे पता लग जाए कि हाँ भाई कौन-कौन हमारे साथ कनेक्टेड है। और एक बार मुझे बता दीजिए, एम आई ऑडिबल, क्या आप लोग अच्छी तरह से मुझे सुन पा रहे हैं? कनेक्ट होने के बाद कमेंट सेक्शन में अपनी प्रेजेंस मार्क कर दिया करें सभी लोग। वालेकुम अस्सलाम शाहिद, हेलो गरिमा। और बेटा जो लोग हमें ज्वाइन कर लिया करें वो हाथ के हाथ जो भी आपका ग्रुप है, जो भी आपका फ्रेंड सर्किल है, उसमें ज़रूर शेयर कर दिया कीजिए ताकि जो आपके फ्रेंड्स हैं वो भी हमें ज्वाइन कर पाएँ। जल्दी से सभी लोग ज्वाइन कर लीजिए, उसके बाद स्टार्ट करते हैं आज का जो हमारा सेशन है। जो लोग ज्वाइन करते जा रहे हैं बेटा एक बार कमेंट सेक्शन में इन्फॉर्म ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मुझे पता लग जाए कौन-कौन हमारे साथ कनेक्टेड है। स्टार्ट किया जाए बेटा आज का सेशन। देखिए NPO की हम बात कर रहे हैं, नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में जो थ्योरेटिकल एस्पेक्ट है, जो न्यूमेरिकल क्वेश्चंस हैं वो ऑलरेडी क्लास में डिस्कस किए जा चुके हैं। अब हम इसके जो एमसीक्यू वाला पोर्शन है, है ना, जो आपको मेन तैयारी करनी है उस पे हम आ रहे हैं। तो चलिए देखते हैं और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन NPO से रिलेटेड आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। चलिए देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what will be effect of audit fee paid in receipts and payment account. Receipts and payment account का कंसेप्ट हमें पता है। रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट की बात कर रहे हैं। देखिए इसका कंसेप्ट हमें पता है, दो साइड यहां पर होती हैं, डेबिट और क्रेडिट के हिसाब से। एक होती है रिसीट साइड और एक होती है पेमेंट साइड।
तो अगर इतनी बातें हमें पता हैं तो हम इस क्वेश्चन को बहुत आराम से सॉल्व कर सकते हैं कि भाई ऑडिट फी पेड, यहाँ पे समझ में आ रहा है किसी एक्सपेंस की बात हो रही है, तो ये किधर आना चाहिए। कमेंट सेक्शन में आपको अपना जो रिस्पॉन्स है वो मार्क करवाना है। ए है shown in the debit side of receipts and payment, B है shown in the credit side of receipts and payment, no effect in receipts and payment account, या फिर नन ऑफ दीज। बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। ये जो हमारी क्लास हो रही है शाम वाली, देखिए इसके दो फायदे हैं, एमसीक्यूज डिस्कस हो रहे हैं, हाथ के हाथ जो कंसेप्ट सामने आएंगे उनको भी हम डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो आप लोग बेटा कमेंट सेक्शन में बताते रहें, बताइए क्या लगता है आपको क्या है इसका correct answer. A, B, C या डी, सिर्फ आपको ये मार्क करना है कमेंट सेक्शन में, है ना, तो हमें पता लग जाएगा कि आपने रिस्पॉन्स दे दिया है। तो बिल्कुल सही बताया आप लोगों ने, बी बिल्कुल सही आंसर है भाई, shown in the credit side of receipts and payment account. जब हम यहां पर देखेंगे कि ऑडिट फी एक एक्सपेंस है तो पेमेंट साइड पर आनी चाहिए, है ना, तो हम यहां पर लिख देंगे बाय ऑडिट फीस। तो इसका मतलब ये हुआ कि क्रेडिट साइड में आएगी, तो credit side is the correct answer. Next देखिए, what will be effect of depreciation on furniture in receipts and payment account. Receipts and payment account में फर्नीचर का क्या ट्रीटमेंट किया जाएगा? वेरी गुड अरसलान, बिल्कुल सही आंसर है, no effect is the correct answer. क्या रीजन है इसका? क्योंकि भाई जब हम बात कर रहे हैं डेप्रीसिएशन की, तो डेप्रीसिएशन के बदले में ना कोई कैश हमारे पास से जा रहा, ना कैश हमारे पास आ रहा। और रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट हमने पढ़ा था कि ये कैश बेसिस पे प्रिपेयर किया जाएगा। किस बेसिस पे? कैश बेसिस पे, यानी कि जब इनफ्लो होगा या आउटफ्लो होगा कैश का तभी सिर्फ रिकॉर्ड करेंगे, और डेप्रीसिएशन जो है वो एक नॉन कैश आइटम है, इसीलिए इसको रिकॉर्ड नहीं करेंगे। तो बिल्कुल सही आंसर है अरसलान का, no effect in receipts and payment account. Very good बेटा। जैसे मैंने आप लोगों से कहा कि जो लोग हमें ज्वाइन कर लें वो अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर इसको शेयर कर दें व्हाट्सएप ग्रुप पे, ताकि बाकी लोग भी बेनिफिट उठा पाएँ इस क्लास का। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, what will be the effect of entertainment expense in receipts and payment account. Entertainment expense की बात कर रहे हैं, क्या होगा इसका?
बताइए बेटा एक बार देखकर जल्दी से question number 3, entertainment expense, very good. Mohammad Kamil मेरे ख्याल से आदिल भाई हैं, तो बिल्कुल सही बात है भाई, क्रेडिट साइड में आ जाएगी क्योंकि एक्सपेंस है, तो एक्सपेंस जो भी है वो क्रेडिट साइड पर शो करने हैं, एक्सपेंस है ना। नेक्स्ट देखिए, what will be the effect of general donation in receipts and payment account. Receipts and payment account में जनरल डोनेशन को कहां पे शो करेंगे? देखिए डोनेशन के बारे में हमने पढ़ा है कि डोनेशंस जो हैं वो दो तरह के होते हैं, एक कहलाते हैं जनरल डोनेशन, एक होते हैं स्पेसिफिक डोनेशन। चाहे जनरल हो या डोनेशन हो स्पेसिफिक वाले, अगर हम रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट की बात कर रहे हैं, दोनों में ही इसमें क्या है भाई, कैश जो है वो आपके पास आ रहा है, इनफ्लो नजर आएगा दोनों में ही। जब दोनों में ही इनफ्लो नजर आ रहा है तो दोनों ही किधर आ जाएंगे, डेबिट साइड में। फिलहाल यहां पर पूछा था कि जनरल डोनेशन क्या है, उसका क्या करेंगे, तो डेबिट साइड में आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what will be the effect of hall rent received for previous year and current year in receipts and payment account. कह रहे हैं रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट की अगर हम बात कर रहे हैं तो उसमें प्रीवियस ईयर और करंट ईयर के लिए अगर कोई इनकम रिसीव हुई है तो उसका क्या करेंगे, बताइए सोचकर। सभी लोग कमेंट सेक्शन में हमारे साथ कनेक्टेड रहिए ताकि मुझे पता लग जाए भाई कौन-कौन लोग जो है सही रिप्लाई कर पा रहे हैं। देखिए ये जो आपका रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट है, जैसा कि अभी मैंने कहा कि ये कैश बेसिस पे प्रिपेयर होता है और कैश बेसिस में हमें इससे मतलब नहीं है कि जो इन्फॉर्मेशन है वो किस ईयर से रिलेटेड है, चाहे वो पास्ट ईयर की हो, चाहे वो करंट ईयर की है या फिर नेक्स्ट ईयर की, किसी भी ईयर का डेटा है वो आप जो है रिकॉर्ड करेंगे। तो क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि भाई प्रीवियस ईयर है और करंट ईयर है तो हमें कोई मतलब नहीं है, हम तो इसको एज अ इनकम ट्रीट कर लेंगे, इनफ्लो हो जाएगा तो डेबिट साइड में आ जाएगा। A is the correct answer.
नेक्स्ट देखते हैं, what will be effect of insurance in receipts and payment account. Insurance की बात कर रहे हैं, जल्दी से बताइए कि इंश्योरेंस के लिए क्या करना है, इंश्योरेंस का क्या किया जाएगा रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट में। सभी लोग बेटा साथ में कनेक्टेड रहिए और कमेंट सेक्शन में इन्फॉर्म करते जाइए। देखिए इंश्योरेंस क्या है, ये एक एक्सपेंस है, आउटफ्लो होगा कैश का, तो जब कैश हमारे पास से जाएगा तो क्रेडिट साइड पर आएगा। कहां पर आएगा? क्रेडिट साइड पर। तो B is the correct answer, very good, Adil का बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट चलते हैं, what will be the effect of interest on investment in receipts and payment account. देखिए आज की जो हमारी क्लास है उसमें हम बहुत ही बेसिक चीजें देख रहे हैं, लाइन से चल रहे हैं। सबसे पहले क्योंकि देखिए चैप्टर में नंबर आता है रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट का, तो रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट से रिलेटेड जो भी चीजें हैं पहले उनको कवर किया जा रहा है। बताइए बेटा, इंटरेस्ट तो हमें पता है भाई इंटरेस्ट रिसीव होगा है ना इन्वेस्टमेंट पर, तो ये कहाँ आना चाहिए? तो ये आ जाएगा आपका डेबिट साइड में, क्योंकि पैसा आ रहा है, इनफ्लो दिखाएगा, बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What will be effect of lecturers honorarium in receipts and payment account. अब पहले तो आप ये देखेंगे भाई ऑनरेरियम क्या है, तो ये क्या है भाई, एक तरह की आप ये समझिए लेक्चरर को आपने अमाउंट पे किया है तो ये एक्सपेंस है, इस बात को समझना पड़ेगा आपको। जब ये एक्सपेंस है तो अब आप समझ जाएंगे। बताओ भाई गरिमा, अरसलान, आदिल, डेबिट करना है या क्रेडिट करना है? एक्सपेंस है, very good, shown in the credit side, payment में दिखाएंगे, पेमेंट साइड में इसको शो कर दिया जाएगा, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आते हैं, what will be effect of life membership fees in receipts and payment account. सारी टॉपिक्स सब क्लास में अच्छी तरह डिस्कस कर चुके हैं हम लोग। सोचिए और बताइए लाइफ मेंबरशिप फीस जो है क्या करेंगे उसका, लाइफ मेंबरशिप फीस का क्या करेंगे? रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट की बात चल रही है, सब लोग अच्छी तरह देखिए पहले।
फिर से एक बात समझते हैं, उसके बाद फिर दोबारा ट्राई करेंगे भाई इसका आंसर क्या होगा। रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट जो है आपका, इसमें हम कैपिटल एंड रेवेन्यू बोथ जो आइटम्स हैं वो हम रिकॉर्ड करते हैं, चाहे कैपिटल नेचर की चीज हो या रेवेन्यू नेचर की। क्या मतलब है भाई, सपोज करिए आपने एक बिल्डिंग परचेज की, तो बिल्डिंग परचेज की है तो भी शो किया जाएगा, और अगर आपने बिल्डिंग का रेंट पे किया है तो भी शो किया जाएगा, ठीक है ना। तो अब जब आप यहां पर देखेंगे लाइफ मेंबरशिप फी, अब पहले आप इसको दोबारा सोचेंगे भाई कि जो आपकी लाइफ मेंबरशिप फीस है ये क्या है, जल्दी पहले तो आप लोग ये बताइए रेवेन्यू नेचर है या कैपिटल नेचर है। लाइफ मेंबरशिप फीस जो है वो रेवेन्यू नेचर की चीज है बेटा या कैपिटल नेचर की चीज है, बताइए सोचकर। वेरी गुड, ये कैपिटल नेचर का है, तो कैपिटल नेचर की चीज है तो उससे हमें कोई मतलब नहीं है, चाहे रेवेन्यू होता या कैपिटल, रिकॉर्ड तो करना ही है ना। तो लाइफ मेंबरशिप फीस इनकम है, पैसा आया है तो क्या कर देंगे, डेबिट साइड पर आ जाएगा, ठीक है ना। सभी लोग कोशिश किया कीजिए बेटा, सब लोग टाइम से ज्वाइन कर लिया करें ताकि सारे एमसीक्यूज आपको स्टार्टिंग से हमारे साथ मिल जाएं। आइए आगे चलते हैं। What will be the effect of miscellaneous payments on receipts and payment account? Miscellaneous payments का क्या ट्रीटमेंट करेंगे रिसीट्स एंड पेमेंट्स अकाउंट में, बताइए जल्दी सोच के। What will be the effect of miscellaneous payments? जल्दी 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 बेटा, इतना देर थोड़ी, कितना आसान है भाई। पेमेंट लग गया, पेमेंट क्या हो गया, एक्सपेंस है, पैसा जा रहा है तो कहां जाएगा, वेरी गुड, बी में जाएगा, क्रेडिट साइड पे। What will be the effect of municipal taxes paid? Municipal taxes paid, पैसा गया, जब चला गया तो कहां जाएगा, डेबिट में क्रेडिट में? वेरी गुड, क्रेडिट में, इसका मतलब बी जो है वो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आइए, what will be the effect of rent paid for current year? Rent paid for current year, अब देखिए क्या क्या ऑप्शन है, shown in the debit side, shown in the credit side, no effect, या फिर ऑल ऑफ these.
तो अब हमने अभी देखा कि भाई चाहे करंट ईयर हो, चाहे प्रीवियस ईयर हो या फिर नेक्स्ट ईयर हो, किसी का भी एक्सपेंस हो या किसी भी की इनकम हो, वो रिकॉर्ड करनी है। अभी खर्चा है क्योंकि तो डेबिट हो जाएगा, बिल्कुल ठीक है, क्रेडिट हो जाएगा, है ना, बी आ गया। What will be the effect of repairs in receipts and payment account? Repairs करवाएंगे तो कहां पर शो करेंगे, डेबिट में या क्रेडिट में? आज तो ऐसा ऐसा लग रहा है सारे question receipts and payment account के आ गए हैं, बिल्कुल एक एक चीज रट जाएगी आप लोगों को, बिल्कुल गलती का चांस नहीं रहेगा रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट में। क्रेडिट साइड पे बिल्कुल सही है। What will be the effect of sale of fixed assets in receipts and payment account? Sale of fixed asset बताइए। अच्छा एक काम और क्या कीजिए, जो आप जब क्वेश्चन का आंसर बताते हैं साथ में क्वेश्चन नंबर मेंशन कर दिया करिए। कभी कभी ऐसा होता है किसी ने लेट ज्वाइन किया तो वो क्या कर रहा है बेचारा, वो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर बता रहा है, हम चल रहे हैं फोर्टीन पे, है ना, तो क्वेश्चन नंबर भी साथ में रखा करें। फिलहाल डेबिट में आ जाएगा, बिल्कुल सही है भाई, रिसीट्स हो जाएगा ना, पैसा जो है वो आपके पास आ जाएगा फिक्स एसेट को सेल करके। अगर इस क्वेश्चन में परचेज कहा जाता तो हम क्या करते, क्रेडिट कर देते, क्योंकि फिर पैसा आपके पास से चला जाता। नेक्स्ट आते हैं, What will be the effect of sale of old newspaper? Sale of old newspaper in receipts and payment account, बताइए। Sale of old newspaper, question number mention करते हुए बताइए अपना आंसर। बिल्कुल सही है भाई, डेबिट साइड पर आ जाएगा। लेकिन ये बताइए अगर इस क्वेश्चन में ही होता sale of old newspaper income and expenditure account में किधर आएगा? Sale of old newspaper income and expenditure account में किधर आएगा, अगर ये पूछा जाता तो आप क्या बताएंगे, डेबिट में, क्रेडिट में या आएगा ही नहीं? डेबिट, क्रेडिट या आएगा ही नहीं, बताइए बेटा सोचकर। Sale of old newspaper.
Sale of old newspaper income and expenditure account में क्रेडिट साइड पर दिखाएंगे, ठीक है ना, क्रेडिट साइड पर दिखाएंगे। What will be the effect of sale of old used sports material? Old used sports material की हम बात कर रहे हैं। रिसीट्स एंड पेमेंट्स अकाउंट में किस तरह शो किया जाएगा इनको? Old used sports material in receipts and payment account. भैया आप बेचेंगे तो पैसा हमारे पास आ जाएगा, तो डेबिट साइड पर इसको रिकॉर्ड कर लेंगे, बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं, देखिए what will be the effect of sports equipment purchased. बताइए जल्दी से, कौन बताएगा सबसे पहले? Sports equipment purchased, very good. जब आप स्पोर्ट्स इक्विपमेंट परचेज करेंगे तो वो एज अ पेमेंट काउंट किया जाएगा। इसको कहां शो कर देंगे? क्रेडिट साइड में। एक क्वेश्चन बताइए जरा आप लोग, गुडविल रिटन ऑफ अगर होता तो इसको आप किधर दिखाएंगे? रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट में। गुडविल रिटन ऑफ को किधर दिखाएंगे? रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट में। जल्दी सोचिए और बताइए, कोई है बेटा जो इसका सही आंसर दे पाए जल्दी से हमें? ऑप्शन देखिए भाई, डेबिट बताना है, क्रेडिट बताना है, नो इफेक्ट या फिर नॉट रिकॉर्डेड या फिर नन ऑफ the above. क्या लग रहा है, क्या होगा इसका सही आंसर? कोई नहीं है जो सोच पा रहा हो जल्दी से? गुडविल रिटर्न ऑफ सपोज अगर होता देखिए आप देख पा रहे हैं ये क्या है, ये नॉन कैश आइटम है एक डेप्रीसिएशन की तरह, तो इसको रिकॉर्ड ही नहीं करेंगे, ठीक है ना, रिकॉर्ड नहीं करेंगे। आगे चलते हैं, 20 क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे हम आज। What will be the effect of subscriptions received for previous year? Subscriptions received for previous year in receipts and payment account, बताइए जल्दी से। प्रीवियस ईयर में अगर आपको कोई सब्सक्रिप्शन मिले हैं करंट ईयर में पिछले साल के लिए, तो हम उसको कहाँ दिखाएंगे, डेबिट में, क्रेडिट में या कहाँ पर? 18 का A, very good, debit side में रिकॉर्ड किया जाएगा, बिल्कुल सही है। इसी टाइम पर सभी लोग टाइम से ज्वाइन कर लिया करें 8:30 बजे। इसी तरह से 20-20 क्वेश्चंस करके इंशाल्लाह अच्छा सा रिवीजन हो जाएगा आप लोगों का। तो रोज़ लाइव यूट्यूब पर टाइम क्या है, 8:30 PM। अपने सभी फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर कर दिया करें ताकि वो भी हमें ज्वाइन कर पाएँ और ये जो क्लास है इसका बेनिफिट वो भी ड्राइव कर पाएँ। तो ठीक है बेटा, कल मिलेंगे आप लोगों से इसके नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ। Thanks for watching.